Hello friends, this is CA Atul Mittal, author of the book Crux of Indian Economy for IAS Prelims Exam. Friends, आज हम देखेंगे गवर्नमेंट सिक्योरिटी। देखिए फ्रेंड्स, गवर्नमेंट सिक्योरिटी क्या है? जो गवर्नमेंट इश्यू करती है। तो गवर्नमेंट में क्या आती है? सेंट्रल गवर्नमेंट भी आती है, स्टेट गवर्नमेंट भी आती है। तो सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट जो सिक्योरिटी इश्यू करती है वो गवर्नमेंट सिक्योरिटी में आती है। अब ये जो गवर्नमेंट सिक्योरिटी है तो कौन इश्यू करता है? सेंट्रल स्टेट गवर्नमेंट के बिहाफ पर आरबीआई इश्यू करता है, आरबीआई इनका ऑक्शन करता है। और गवर्नमेंट सिक्योरिटी जो है वो दो तरह की होती है, एक तो होती है शॉर्ट टर्म और एक होती है लॉन्ग टर्म। शॉर्ट टर्म का मतलब जो विद इन वन ईयर मैच्योर होती है और लॉन्ग टर्म का मतलब वन ईयर एंड मोर। तो देखिए शॉर्ट टर्म में आ जाता है ट्रेजरी बिल आ जाते हैं, कैश मैनेजमेंट बिल आ जाते हैं शॉर्ट टर्म में। लॉन्ग टर्म में आते हैं government bond and dated security. तो देखिए गवर्नमेंट बॉन्ड जैसे गोल्ड बॉन्ड हो गए, डेटेड सिक्योरिटी में क्या डेट होती है, जैसे 2045 गवर्नमेंट सिक्योरिटी है तो यानी 2045 में मैच्योर होगी, या 2022, 2023, तो डेटेड सिक्योरिटी में डेट होती है, उस डेट पर ये मैच्योर होंगी। अब देखिए सेंट्रल गवर्नमेंट जो सिक्योरिटी इश्यू करती है, सेंट्रल गवर्नमेंट ट्रेजरी बिल भी इश्यू कर सकती है, बॉन्ड और डेटेड सिक्योरिटी भी कर सकती है, लेकिन state government treasury bill issue नहीं कर सकती, यानी शॉर्ट टर्म सिक्योरिटी इश्यू नहीं कर सकती। ये बॉन्ड या डेटेड सिक्योरिटी इश्यू करेगी, जिसको हम बोलते हैं स्टेट डेवलपमेंट लोन। अब गिल्ट एज सिक्योरिटी, देखिए गवर्नमेंट सिक्योरिटी में कोई रिस्क नहीं होता, गवर्नमेंट के फेलियर के चांस बहुत कम रहते हैं, तो इन सिक्योरिटी को हम बोलते हैं gilt edge security, risk free security है आपकी। तो सबसे पहले शॉर्ट टर्म में हम देखते हैं ट्रेजरी बिल। देखिए ट्रेजरी बिल का तीन टेन्योर होता है। ट्रेजरी बिल है वो 91 डेज, 182 डेज और 364 डेज के लिए ट्रेजरी बिल इश्यू होते हैं। ट्रेजरी बिल शॉर्ट टर्म है, और देखिए यदि आपको 91 डेज से कम के, जब आरबीआई, जब गवर्नमेंट का क्या होता है टेम्परेरी मिसमैच होता है, तो आप 91 डेज से कम के भी बिल इश्यू कर सकते हो, उसको हम बोलते हैं कैश मैनेजमेंट बिल। वो हम आगे देखेंगे। ये देखिए कैश मैनेजमेंट बिल कि 2000, in 2010 government of India in consultation with RBI issued a new short term instrument known as cash management bill to meet the temporary mismatch in cash flow of government of India. लेकिन कैश मैनेजमेंट बिल का जो टेन्योर होता है वो 91 डेज से कम का होता है। तो अगर 91 डेज है, 182 डेज है, 364 डेज है तो ट्रेजरी बिल है, 90 डेज 1 डेज से कम है तो कैश मैनेजमेंट बिल है। अब कैश मैनेजमेंट बिल है, ये जीरो कूपन सिक्योरिटी होते हैं ट्रेजरी बिल या cash management bill. Zero coupon security का मतलब है इन पर कोई इंटरेस्ट पे नहीं होती, ये डिस्काउंट पे इश्यू होती है कि जैसे 100 रुपए का ट्रेजरी बिल है और आपने 98 पे इश्यू किया तो जो दो रुपये है, जो दो रुपये का जो बेनिफिट हो रहा है परचेजर को, वो उसका रिटर्न है, वो उसका इंटरेस्ट है। तो इस पर कोई आपको इंटरेस्ट अलग से पे नहीं करना, डिस्काउंट पे इश्यू होते हैं। डेटेड सिक्योरिटी, डेटेड सिक्योरिटी में डेट रहती है और इंटरेस्ट मिलता है, या तो इंटरेस्ट फिक्स हो सकता है या फ्लोटिंग हो सकता है, ज़्यादातर फिक्स इंटरेस्ट होता है गवर डेटेड सिक्योरिटी पे। इनका जनरली पीरियड जो होता है वो 5 ईयर से 40 ईयर्स होता है, कम का भी हो सकता है, एक साल से ऊपर का होता है। लेकिन Zero coupon bond, zero coupon bond का मतलब है कोई कूपन नहीं होता, यानी इंटरेस्ट नहीं होती। ये भी ट्रेजरी बिल की तरह डिस्काउंट पे इश्यू होती है, जो डिफरेंस है वो आपका रिटर्न है। कैपिटल इंडेक्स्ड बॉन्ड, देखिए आपने बॉन्ड में पैसा इन्वेस्ट किया, लेकिन इन्फ्लेशन की वजह से क्या होता है, इन्फ्लेशन की वजह से आपकी परचेजिंग पावर कम हो जाती है। तो कैपिटल इंडेक्स बॉन्ड में क्या है, आपकी जो कैपिटल है, प्रिंसिपल अमाउंट है, उसको हम इन्फ्लेशन से प्रोटेक्ट करते हैं। अगर इन्फ्लेशन होगा तो आपका प्रिंसिपल अमाउंट भी बढ़ जाएगा। और inflation index bond, inflation index bond में क्या होता है कि प्रिंसिपल के साथ साथ आपका इंटरेस्ट है वो भी प्रोटेक्ट होता है। तो इन्फ्लेशन बढ़ेगा तो आपका प्रिंसिपल और इंटरेस्ट दोनों ही बढ़ जाएंगे। Bond with call and put option, call and, देखिए बॉन्ड में ऑप्शन हो सकता है कॉल और पुट। जो इश्यू करता है बॉन्ड उसके पास ऑप्शन होता है कॉल, यानी बाईबैक कर सकता है वो, और जो परचेजर है, इन्वेस्टर्स है, उसके पास ऑप्शन होता है टू सेल, यानी पुट ऑप्शन होता है। लेकिन क्या है, जो भी बॉन्ड इश्यू होते हैं इनमें लॉक इन पीरियड होता है, लॉक इन पीरियड के बाद ही call and put option use होता है। शट पीरियड, देखिए जब सिक्योरिटी पे क्या होता है, जब आपको सिक्योरिटी पे इंटरेस्ट पे करना है तो सिक्योरिटी तो मार्केट में ट्रेड हो रही है, तो उस केस में क्या होता है, गवर्नमेंट शट पीरियड डिक्लेयर करती है। शट पीरियड एक दिन का होता है, जिस दिन कोई सिक्योरिटी ट्रेड नहीं होगी, फिर सिक्योरिटी का जो ओनर है उसको उस पर इंटरेस्ट मिल जाएगा। अब मेन इंपॉर्टेंट है सोवरिन गोल्ड बॉन्ड। देखिए gold bond, sovereign gold bond and gold monetization scheme, ये दो स्कीम आई थी 2015 में। तो सोवरिन गोल्ड बॉन्ड क्या होता है, देखिए ये दो स्कीम है, एक तो गोल्ड बॉन्ड है, गोल्ड मोनेटाइजेशन है। गोल्ड बॉन्ड क्या है, इंडिया में बहुत सारे लोग गोल्ड में इन्वेस्ट करते हैं। क्यों इन्वेस्ट करते हैं कि उनको लगता है कि भाई गोल्ड की प्राइस फ्यूचर में बढ़ेंगी तो प्रॉफिट अर्न करने के लिए गोल्ड में इन्वेस्ट करते हैं। अब लोग गोल्ड में इन्वेस्ट करते हैं, गोल्ड तो इंडिया इंपोर्ट करती है, इंपोर्ट करती है तो फॉरेन एक्सचेंज आता है। तो इंडिया ने कहा कि भाई ठीक है, आपको गोल्ड आप खरीद रहे हो, इन्वेस्टमेंट पर्पज से खरीद रहे हो, तो आप एक काम कीजिए, गोल्ड मत खरीदिए, गोल्ड बॉन्ड में पैसा लगा दीजिए। गोल्ड बॉन्ड में क्या है, गोल्ड बॉन्ड जो है वो आठ साल के लिए होता है कि आठ साल के बाद सपोज आज गोल्ड, आज अगर टेन ग्राम गोल्ड अगर पचास हजार रुपए का है और आठ साल के बाद एक लाख का हो गया, तो हम आपको एक लाख रुपए दे देंगे। साथ ही साथ आपको गोल्ड का पैसा तो मिलेगा ही मिलेगा, साथ ही साथ हम आपको two point five percent interest और देंगे। तो गोल्ड बॉन्ड का फायदा यह है कि एक तो आपको बॉन्ड की गोल्ड की प्राइस मिल रही है और एक आपको इंटरेस्ट भी मिल रहा है टू पॉइंट फाइव परसेंट। लेकिन आपको इसमें कोई गोल्ड नहीं मिलेगा, आप पैसा लगा रहे हो गोल्ड बॉन्ड में, रुपए के बदले आपको रुपया मिलेगा, गोल्ड नहीं मिलेगा। तो देखिए आप इन्वेस्ट करते हो, किस वजह से करते हो कि आज आपने गोल्ड खरीद के रख लिया, फिर आप लॉकर में पैसा खर्च कर रहे हो, उसकी सिक्योरिटी पे पैसा खर्च कर रहे हो। बेटर है कि आप गोल्ड बॉन्ड में लगाइए, आपको आठ साल बाद जो गोल्ड की प्राइस होगी उतना पैसा मिल जाएगा, प्लस 2.5% इंटरेस्ट मिलेगा। और इसमें फाइव ईयर का लॉग इन पीरियड भी रहता है, फाइव ईयर के बाद आप एग्जिट भी कर सकते हो। मिनिमम इन्वेस्टमेंट आपको वन ग्राम ऑफ गोल्ड करना है, maximum individual four K G gold bond खरीद सकता है, H U F four K G and twenty K G trust और सिमिलर एंटिटी।
अब गोल्ड मोनेटाइजेशन में क्या है, Gold Monetization Scheme आई थी कि आपने देखा होगा इंडिया में ट्रस्ट के पास, मंदिरों के पास और हाउस होल्ड के पास इतना गोल्ड पड़ा हुआ है, ठीक है, आइडल पड़ा हुआ है, यूज नहीं हो रहा है, लोगों का एक क्रेज है कि भाई गोल्ड रखना है, फ्यूचर में इमरजेंसी में काम आ जाए। तो गवर्नमेंट गोल्ड को तो क्या करती है, इंपोर्ट करती है। तो गवर्नमेंट ने क्या किया, Gold Monetization Scheme लेके आई। Gold Monetization Scheme का पर्पज है गोल्ड को प्रोडक्टिव यूज में लगाना। इसमें आपको क्या करना है, आपके पास गोल्ड आइडल पड़ा हुआ है, आप आरबीआई डेजिग्नेटेड बैंक में जाइए, अपना गोल्ड दीजिए और उसके बदले आपको बैंक सर्टिफिकेट दे देगा कि आपका गोल्ड जमा हो गया। उसके बाद देखिए इसका जो पीरियड है, Gold Monetization Scheme है, तो इसका, इसमें आपको मीडियम टर्म डिपॉजिट पर 2.25% इंटरेस्ट मिलेगी और लॉन्ग टर्म पे 2.50% इंटरेस्ट मिलेगी। और इसका जो पीरियड है मीडियम टर्म डिपॉजिट का 5 टू 7 ईयर है और लॉन्ग टर्म का 12 टू 5 ईयर है। अब देखिए आप मीडियम टर्म डिपॉजिट करते हो, गोल्ड को डिपॉजिट करते हो मीडियम टर्म या लॉन्ग टर्म, आपको क्या है कि पीरियड मैच्योरिटी पे आपको गोल्ड के बदले आप चाहो तो गोल्ड ले सकते हो और आप चाहो तो गोल्ड के बदले रुपया ले सकते हो। तो देखिए इस स्कीम में और गोल्ड बॉन्ड स्कीम में डिफरेंस ये है कि गोल्ड बॉन्ड स्कीम में गोल्ड कहीं नहीं है, केवल गोल्ड बॉन्ड है। और यहाँ पे आप गोल्ड जमा कर रहे हो, गोल्ड के बदले गोल्ड भी मिल सकता है और रुपया भी मिल सकता है। और जो गोल्ड आपने जमा किया वो गोल्ड नहीं मिलेगा, वो तो क्या है प्रोडक्टिव यूज में आ गया, वो तो ज्वेलर्स ने गला दिया, आपको गोल्ड के बदले दूसरा गोल्ड मिल जाएगा और आपको यहाँ पर इंटरेस्ट भी मिल रहा है। तो इसका मेन पर्पज ये है कि जो ट्रस्ट मंदिर के पास गोल्ड है उसको प्रोडक्टिव यूज में लेके आना। कैश मैनेजमेंट, देखिए गवर्नमेंट का कैश मैनेजमेंट कौन करता है, आरबीआई करता है। आरबीआई के पास बैंक अकाउंट होता है स्टेट गवर्नमेंट सेंट्रल गवर्नमेंट का। और जब भी देखिए मिसमैच आता है तो क्या करता है, आरबीआई ट्रेजरी बिल इश्यू करता है, Cash Management Bill इश्यू करता है। इसके अलावा way and means advance facility और देता है। ये एक तरह से एडवांस फैसिलिटी हम आगे अभी देखेंगे। अब देखिए सेंट्रल बैंक को, वो सेंट्रल गवर्नमेंट को आरबीआई के पास डेली का 10 करोड़ मेंटेन करना होता है, फ्राइडे को 100 करोड़ मेंटेन करने होते हैं। और स्टेट गवर्नमेंट के लिए भी लिमिट है, लेकिन स्टेट गवर्नमेंट की, हर स्टेट गवर्नमेंट की अलग अलग लिमिट है। Way and mean advance, way and mean advance क्या है कि जैसे आप, आपकी सपोज ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ सैलरी है और आपको एक तारीख को सैलरी मिलती है, 25 तारीख आते आते आपकी सैलरी खत्म हो गई। अब आपको पैसे की ज़रूरत है तो आपने अपने दोस्त को फ़ोन किया, आपने अपने रिलेटिव्स को बोला, पेरेंट्स को बोला मुझे थोड़े पैसे चाहिए, मैं एक तारीख को सैलरी मिलेगी तो मैं दे दूंगा। तो इसी तरह way and mean advance, RBI ने क्या किया है, सेंट्रल स्टेट गवर्नमेंट को way and mean advance facility देती है, 3 महीने के लिए देती है, 3 महीने बाद आपको पैसा रिटर्न करना है। इसमें क्या है कि आपको जैसे ही पैसे की जरूरत पड़ती है central government state government RBI से पैसा विड्रॉ कर सकते हैं। किस पर, एट रेपो रेट पर। रेपो रेट पर पैसा विड्रॉ कर सकते हैं। इससे ऊपर अगर विड्रॉ करते हैं लिमिट से ऊपर तो आपको 2% एबव रेपो रेट देना पड़ता है। तो देखिए सेंट्रल गवर्नमेंट की जो लिमिट थी छः छः महीने की लिमिट रहती है, अप्रैल से सितंबर की 1,20,000 करोड़ थी और अक्टूबर से मार्च की थी 50,000 करोड़। तो वे एंड मीन एडवांस 3 महीने बाद आपको पे करना है।
Reform linked borrowing permission to state. देखिए रिफॉर्म्स लिंक क्या है, जब कोविड नाइन्टीन आया था 2020 में तो स्टेट सेंट्रल गवर्नमेंट भी बोरो कर रही थी, स्टेट गवर्नमेंट भी बोरो कर रही थी, लेकिन लिमिट है कि भाई आप जी जीडीपी का कितना परसेंट बोरो कर सकते हो। तो सेंट्रल गवर्नमेंट ने two percent additional borrowing allow की, टू परसेंट का वन परसेंट के लिए तो कोई रेस्ट्रिक्शंस नहीं थी, और वन परसेंट के लिए उन्होंने क्या किया, four citizen centric reform link कर दिए कि आप वन परसेंट में zero point two five percent, जैसे ही आप एक रिफॉर्म कंप्लीट करोगे zero point two five percent आप बोरो कर सकते हो। फिर आपने एक और रिफॉर्म किया zero point two five percent, तो टू परसेंट में आधे के लिए तो कोई लिमिट नहीं थी, वन परसेंट के लिए उन्होंने चार सिटीजन सेंट्रिक रिफॉर्म कर दिए थे, ease of doing business reform, local body reform, power sector reform, one nation one ration card reform. ये अगर आप रिफॉर्म पूरे करते हो तो आप एडिशनल बोरो कर सकते हो। प्रोमिसरी नोट्स क्या होता है? प्रोमिसरी नोट साइन डॉक्यूमेंट होता है, इसमें आप प्रॉमिस करते हो कि मैं आपको एक स्पेसिफाइड पीरियड पे डिमांड पर पैसा दे दूंगा। जैसे बैंक नोट है, बैंक नोट प्रोमिसरी नोट्स है। इसी तरह कॉर्पोरेट्स क्या करते हैं, कमर्शियल, कमर्शियल पेपर इश्यू करते हैं, कमर्शियल पेपर के थ्रू लोन लेते हैं, तो वो भी क्या है, प्रोमिसरी नोट्स है कि आप एक टाइम के बाद या स्पेसिफाइड डेट पर आप क्या करोगे, पेमेंट कर दोगे। तो थैंक यू फ्रेंड्स, आपको क्लास पसंद आई हो तो आप हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए, और ये जो आप नोट्स है वो I A S self study dot com से फ्रीली डाउनलोड कर सकते हैं। ये हमारी वेबसाइट है, ये मेरा मोबाइल नंबर है। आपको इकोनॉमी से रिलेटेड कभी भी कोई भी क्वेरी होती है आप मुझे व्हाट्सएप टेलीग्राम कर सकते हो। Thank you friends.